आपने आपको बताने जा रहे हैं चने की दाल और लौकी की रेसिपी तो सबसे पहले इसके अच्छा नोत करें चने की दाल उगली हुई 200 ग्राम लंबी लौकी छोटे टुक्रों में कटी हुई आथा किलो प्यास बारी कटी हुई एक अदर बडी एलाइचियां दो आदर टमाटर काटके ओ बालने चार दर लौंग चार दर छोटी एलाइची चार दर बारी कटी हुई हरी मर्चें चार दर कडी पता चंदा दर अध्रक बारी कटी हुई एक दर मेयना टुक्रा लैसन चौप किया हुए चार जबे पिसी हुई हलदी एक चाय का चममच Пос youngest पिसी हुई लाल मिर्च एक खाने का चममच साबतकाली मर्चें आधा चाय का चममच इमली का पुदर दो खाने के चममच पानी एक प्याली नमक हज बिजायका तेल चार खाने के चममच और हरा दनिया संछाने के लिए अब लोड करें चने की दाल और लौकी बनाने की तर्खी सबसे पहले एक देख्ची में तेल, अत्रक लेसन प्यास और कड़ी पत्ते प्यास के नरब होने तक पकाएं फिर इसमें लाल मिर्च, लौकी, हल्दी और नमक डाल कर पकाएं पांच मिनित बाद इसमें चने की दाल शामिल करें फिर इसमें इमली का गूदा, लौंग, बड़ी इलाइची, छोटी इलाइची साबत काली मिर्च और पानी डाल कर हल्की आँच पर पकाएं लौकी गल जाए तो इसमें टेमाटर डालें और आँच देश करके पानी खुश करके उतार लें फिर इसे हरे दुनिये से सजा कर पेश करें लीजिये कर्मा करम, चने की दाल और लौकी तयार है